मैं आपका स्वागत है आज हम अर्वी की सब्जी बनाएंगे क्रिस्पी फ्लेक्स के साथ इसके लिए हम ने लिया है आधा किलो अर्वी या घुईया एक मीडेन साइज का प्लाज एक चम्मच स्वाबुद जीरा एक चम्मच अजवाईं आजवा चम्मच गरम मसाला , 1-4 teaspoon नितिधाना , 1-4 teaspoon पॉण फ्लोर , 1-4 teaspoon जावल काटण , 1-4 teaspoon अर्चुपाउड़ू रिएंग , 1-4 teaspoon चाट मसाला , सर्सोगा तेल कुख्य मसालों में हमने दो चम्मच धनिया पाउडर आधा चम्मच लाल मिर्स पाउडर वन थ्री फोर्थ हमने हल्दी पाउडर लिया है अर्वी को अब हम एक ग्लास पानी डालके उबाल लेंगे और इसमें हमने चार अर्वी को निकाल लिया है इसके हम चिस बना करके डी फ्राइ करेंगे दो सीटी आने तक हम इसे उबाल लेंगे इसे रवी हमारी ऊबल चुकी है इसे हम फंडा होने के लिए 20 में टिलिए ऐसे ही छोड़ देंगे अब इसके हम पत्लेपत्ले चुस बना लेंगे इसको हम आधा कर लेंगे आधा करने के बाध एंशी सो पत्ले चुस बनाएंगे इस तरह से हम इसे कट कर लेंगे अब इसमें हम कॉर्ण फ्रोल और चावल काटा मिक्स कर लेंगे चुटकी भर हम इस पर नमक भी डाल देंगे और से अच्छी तरह से मिलाएंगे अब हमें तेल को हाई फ्लिंग के गरम कर लिया है जैसे हम अर्वी के क्रिस्पो डालेंगे हम फ्रेंग को लो टू मिजियम कर लेंगे और इससे हम क्रिस्पी होने तक कर लेंगे इसे हम चलाते भी रहेंगे अब है अच्छी तरह से प्रिस्पो चुकर है और इसे हम अब निकाल लेंगे इसे हम ठंड़ा हमने देंगे अच्छीप्स मारे काफी करारे बने हुए है और यह मारी ठंड़े हो चुकी इसको हमने दो पीसे में काट लिये हैं एक बड़ा चिमत तेल डालके हम इसे गरम कर लिया है मेथी दाना डाल देंगे इसके पूट्णे का हिंजार करेंगे अब हम हिंग डालेंगे हिंग डालते ही हम जीरा डाल देंगे आजवाइन भी डाल देंगे अब हम कटेवी प्याज को डालेंगे इसे अची तरह से चला लेंगे इसे में ब्राउन नहीं करना है ट्रांस्परेंट ही रखना है यह अच्छी तरह से भून गया है अब हम इसमें सूखे मसाले डालेंगे इसे भी अच्छे से मिला लेंगे अब मसाले हमारे भून चुके हैं अब हम नमक डाल देंगे अब हम नमक डाल देंगे नमक को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे कैसा मिक्स करते हिह हम अर्यमी डाल देंगे ऐसे अच्छी तरह से ब्राख़क tim कर लेंगे जिसे की मसाले अच्छी तरह से मिल लिया इस इस पर हम गर मसाला भी डाल देंगे इससे भी अच्छी तरह से मेला लेंगे आमचुर भी डाल देंगे इसमें हम पाने बिल्कुल भी नहीं डाल हैं आप चाहे तो पाने भी डाल सकते हैं थोड़ा इसे हम सुखा ही रखेंगे थे जाँ हमारा अच्छे से यह कोट हो गया है अब हम इसके प्रेटिंग करतेंगे और गैस को बंद कर देंगे अब यह हमारा अर्वी की सब्जी तेयार है इस पर हम क्रिस्पी फ्लेक्स को डाल देंगे और यह हमारे जब हम इसे खाएंगे तो यह बहुत ही क्रंचीनिस सा आएगा बाइट में इसके उपर हम चाट मसाला भी छीड़क देंगे अगर आपको यह मेरी रिस्पी पसंद आई है तो फैमली और फ्रेंड्स में सेर करना ना भूलिएगा इसी तरह के इंट्रेस्टिंग रिस्पी देखने के लिए मेरे चाइनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजेगा मिलते हैं अगले वीडियो में थैंक यू फार तक यू